हेलो एवरीवन, आज की इस Video Me कवर करेंगे Bihar SI Pre के मॉक टेस्ट का सेट नंबर 19, जो कि रोज़ाना साढ़े आठ बजे रात को होता है, जिसमें 50 एमसीक्यू हम देखते हैं। बीपीएसएससी के पैटर्न पे सारे क्वेश्चंस को अरेंज किया जाता है, तो रोज़ाना आप हमारे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड कराया जाता है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं और देखते हैं 50 में से आप कितना स्कोर कर पाते हैं। Video को शुरू करने से पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। तो देखिए, 1 मई का होमवर्क दिया जा रहा है केमिस्ट्री में प्रमुख धातु और उनके अयस्कों को कवर कीजिएगा। लूसेंट सब्जेक्टिव पेज नंबर 229 को देख सकते हैं। रिविजन्स के तौर पे बायोलॉजी का एक टॉपिक पढ़ेंगे, पादप रोग। और पादप रोग ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको अच्छे तरीके से कवर कर लीजिएगा। टॉपिक वाइज सीरीज़ में दिया जा रहा है अपवाह तंत्र, यानी फ्रेंड्स आपको नदियों से संबंधित जो भी पॉइंट्स हैं उनका उद्गम स्थान, उनकी सहायक नदियाँ, इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से तरीके से पढ़ लीजिएगा। करंट अफेयर्स में क्या है, तो दिसंबर 2020 को आप अच्छे तरीके से एक बार रिवाइज़ कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए अब आज की इस Video को शुरू करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य में अमरम का अर्थ क्या हुआ करता था। कभी-कभी इसको अमरम लिखता है, कभी अमरस लिखता है, तो दोनों का अर्थ आप वही समझेंगे। तो सही आंसर यहाँ पे होगा जागीर, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य में अमरम या फिर अमरस का अर्थ जागीर हुआ करता था। सेकेंड क्वेश्चन की मुद्रास्फीति के कारण निम्नलिखित प्रभाव पड़ता है। बताइए कि मुद्रास्फीति के कारण निम्नलिखित प्रभाव पड़ता है। तो इसके अकॉर्डिंग होता है कि वस्तुओं का मूल्य बढ़ता है जबकि मुद्रा का मूल्य गिरता है, यानी करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस द्वारा मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए थे। One of the most important question है और ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कराची अधिवेशन 1931। और ये इसलिए भी फेमस है क्योंकि सरदार पटेल की अध्यक्षता में ये हुआ था और उनकी ये पहली अध्यक्षता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1938 के अंत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अनुरोध पर जो राष्ट्रीय योजना समिति बनाई गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो उसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। और ये किसके नेतृत्व में बना था? तो सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में बना था। नेक्स्ट वन है कि अकालों को रोकने तथा अकाल पीड़ितों की सहायता हेतु भारत सरकार ने अकाल संहिता कब प्रचारित किया? बताइए कि अकाल संहिता कब प्रचारित किया गया था। Option C will be correct answer, 1883 ईस्वी में। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किसने भारत, भारत के अंग्रेजी उपनिवेश नियंत्रण की आलोचना में अन ब्रिटिश पदावली का प्रयोग किया था? तो सही आंसर हुआ दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट वन है जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, ध्यान दीजिएगा कि जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष जो मिलते हैं वो अवसादी चट्टानों में मिलते हैं, ठीक है ना। बी को टिक करेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 3 पॉइंट्स दिए गए, तीनों को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन जो होगा यहाँ पे सही है।
देखिए पहला पॉइंट कह रहा है कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी इक्वाडोर में स्थित है, बिल्कुल सही है। सेकेंड है कि विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी जो है वो ओजस डेल सलाडो है, ये भी बिल्कुल सही है। और थर्ड पॉइंट है कि विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित शांत ज्वालामुखी जो है वो एकांकागुआ एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है। तो पहली चीज़ तो आपको ध्यान रखने की ये जो तीनों पॉइंट्स आप देख रहे हैं वो तीनों पॉइंट्स डायरेक्ट क्वेश्चंस के रूप में पूछे जाते हैं, तो इनको अच्छे से याद रखिएगा। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा है ऑप्शन डी, सभी के सभी बिल्कुल सही थे। सूफी सिलसिला मूलतः संबंधित है, जो सूफी संप्रदाय है वो किससे संबंधित है? तो ये इस्लाम से संबंधित है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि धर्मशास्त्र के स्कूल अचिंत्य भेद भेदत्व की शुरुआत किसने की थी? अचिंत्य भेद भेदत्व की शुरुआत किसने की थी? तो सही आंसर हो जाता है निमाई पंडित के नाम से प्रसिद्ध Chaitanya Mahaprabhu, option A correct answer हो जाता है। निम्नलिखित भक्ति संतों में से किसने विनय पत्रिका या फिर कवितावली की रचना की थी? विनय पत्रिका या फिर कवितावली की रचना किसने की थी? और वो है तुलसीदास, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अनेक भारतीय नरेशों ने ब्रिटिश सरकार की सहायता की, निम्नलिखित में से किसने मदद नहीं की थी? तो बताइए कि निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश सरकारों की मदद नहीं की थी, और वो थे मेवाड़ के राजा, यानी ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट होगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि किस अनुच्छेद जिसके तहत भारत पर भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उन पे महाभियोग की जा सकती है? तो भारत पर महारा सॉरी भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया लगाई जाती है या फिर अनुच्छेद वो कौन सा है? तो अनुच्छेद 61 आपको पता होगा, आर्टिकल 61 के तहत महाभियोग की प्रक्रिया की बात की गई है। और कभी-कभी क्वेश्चंस ये पूछा जाता है जो राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है वो किस सदन से उठाया जा सकता है? तो किसी भी सदन से उठाया जा सकता है, चाहे लोकसभा हो या फिर राज्यसभा हो। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंचाई ऊंची चोटी कौन सी है? छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए धूपगढ़ क्या होता है, धूपगढ़ जो है वो सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है। पारसनाथ यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, छोटा नागपुर की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ। गुरु शिखर जो होता है वो किसका है? तो ये अरावली की सबसे ऊंची चोटी होती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण निम्नलिखित में से किसके अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है? सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण निम्नलिखित में से किसके अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है लाइकेंस, ठीक है, लाइकेंस बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन देखिए कि अधिपादक, ठीक है, अधिपादप यानी कि इसको इंग्लिश में एपीफाइट्स कहते हैं, वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ पर, तो ध्यान दीजिएगा, अधिपादप होते जो एपिफाइट्स वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां वर्ष भर वर्षा होती रहती है, यानी कि यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो डी करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं। वर्ष भर जहाँ वर्षा होती है वहाँ पे अधिपादप मिलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की सवाल पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम के निम्नलिखित में से किस स्तर में आता है? सवाल किस स्तर में आएंगे? तो ध्यान दीजिएगा जो सवाल आते हैं वो उत्पादक आते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता चुका हूँ कि पारिस्थितिकी तंत्र की जब बात की जाती है तो वहाँ पे उत्पादक के रूप में हरे पेड़ पौधे जो होते हैं उन्हीं को जाना जाता है उत्पादक के रूप में, यानी कि जो सवाल होंगे उत्पादक के रूप में आएंगे। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा दीवाने कोही स्थापित करने का उद्देश्य क्या था? तो पहला पॉइंट्स आपको याद रखना है कि दीवाने कोही किसने स्थापित किया था? एमबीटी ने स्थापित किया था। और ये क्या था? तो इसको ध्यान रखिएगा, एक प्रकार का कृषि विभाग था, कृषि को प्रोत्साहन करना, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें क्या पाए जाते हैं? जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उनमें क्या होता है? तो विपरीत चक्रण आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा, विपरीत चक्रण करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न की बर्फ पर दाब बढ़ने से उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बर्फ पर दाब बढ़ने से उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि उनका जो गलनांक होगा वो घट जाता है, यानी ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा, घट जाता है। अगला प्रश्न देखिए, व्यापक डाटा नीति तैयार करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? व्यापक डाटा नीति तैयार करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए करेक्ट होगा, पंजाब। तो हम यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हैं कि हाल ही में पंजाब सरकार द्वारा नागरिक सेवाओं और अन्य कार्य की प्रवृत्ति को ट्रैक करने के उद्देश्य से पंजाब राज्य डेटा नीति को स्वीकृति प्रदान की है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है, पंजाब सरकार ने हाल ही में व्यापक डेटा नीति को तैयार किया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो इस प्रश्न को अच्छे से याद रखिएगा, नेहरू ट्रॉफी का संबंध जो होता है वो नौका दौड़ से है, ठीक है। जबकि नेहरू कप का संबंध किससे? फुटबॉल से। इनमें कंफ्यूज नहीं होना, अच्छे से याद रखिएगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसे इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा टेट्राइथाइल लेड, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारत माता समाचार पत्र का संबंध निम्न में से किससे था? भारत माता समाचार पत्र, तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि भारत माता समाचार पत्र का संबंध यहाँ पे अजीत सिंह से है। Option B will be correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु कांग्रेस द्वारा गठित तहकीकात कमेटी के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है मदन मोहन मालवीय जी, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न कि 1760 का युद्ध जिसमें अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित किया तथा भारतीय व्यापार से भी दूर कर दिया, बताइए 1760 का वह युद्ध कौन सा था? तो 1760 में हुआ था वांडीवास का युद्ध, जो कि 22 जनवरी 1760 में हुआ था। और वांडीवास कहाँ पे पड़ता है? तमिलनाडु में, ठीक है ना। नेक्स्ट वन देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि पेट्रो अल्वारेज केब्राल, बताइए कि क्या था? पेट्रो अल्वारेज केब्राल जो था वो भारत आने वाला दूसरा यूरोप, दूसरा कह सकते हैं पुर्तगाली था, यानी सही आंसर होगा ऑप्शन सी, भारत आने वाला दूसरा पुर्तगाली। प्रथम पुर्तगाली तो आपको पता है वास्को डी गामा थे। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध बाबा बुदन की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? बताइए बाबा बुदन की पहाड़ी जो वो किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है Karnataka, C will be correct answer. लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है बाबा बुदन की पहाड़ी। कनाडा स्थित अंधी घाटी क्षेत्र जो वो किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? अंधी घाटी जो है वो कनाडा में स्थित है और ये किसके लिए फेमस है? यूरेनियम के उत्पादन के लिए फेमस है। डी को टिक करेंगे। बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा किण्वन का उदाहरण है? किण्वन का उदाहरण कौन सा है? तो किण्वन का उदाहरण हम कह सकते हैं कि दूध का खट्टा होना, गीले आटे का खट्टा होना, गन्ने का रस शराब का बनना, गन्ने के रस से शराब का बनना, ये सभी के सभी किण्वन के उदाहरण हैं। Option D will be correct answer. बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो मरासमस रोग आपने डेफिनेटली सुना होगा। मरासमस रोग बच्चों में प्रोटीन की कमी के कारण होता है। अगला प्रश्न है कि टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुंबकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है? तो सिंपल सी भाषा में अगर हम समझें तो रिमोट कंट्रोल आपने देखा होगा, जो टीवी का रिमोट होता है, तो उसमें किस प्रकार के विद्युत चुंबकीय विकिरण का प्रयोग करते हैं? तो इंफ्रारेड यानी अवरक्त किरणों का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न की प्रशीतन खाद्य परीक्षण में मदद करता है क्यों, किस तरह से मदद करते हैं? जो प्रशीतन होते हैं खाद्य परिरक्षण में मदद करता है, तो इसमें क्या होता है? तो इसमें ये होता है कि जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की दर को कम कर देता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं था? बताइए निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं था?
तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी को टिक करेंगे, तिरुझान। ठीक है, तिरुझान जो कि अलवार संत नहीं थे और इनसे हम संबंधित कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे पढ़ करके अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। देखिए, उत्तरी भारत के साथ दक्षिणी भारत में भी शिव पूजा का व्यापक प्रचार प्रसार था। आपको पता है कि एक तो शैव धर्म था यानी कि शिव पूजा, और एक जो था वो हम कह सकते हैं वैष्णव धर्म था। ठीक है, वैष्णव भगवान विष्णु की पूजा करते थे। तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंसेस ये होता था कि जो भगवान विष्णु की पूजा करते थे उनको हम लोग क्या कहते थे, उनको अलवार संत कहते थे, अलवारों के द्वारा। ठीक है, जबकि नैनार जो होते थे वो शिव की पूजा करते थे। तो इसमें आपको ध्यान देखना है कि दक्षिण भारत में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नैनार संतों ने किया था। ठीक है, और नैनार संतों की जो संख्या थी वो कितना बताई गई थी, तिरसठ बताई गई थी। तो जिसमें से हम यहाँ पे तिरु हाँ, तिरुज्ञान को देख सकते हैं। एक्चुअली यहाँ पे तिरुज्ञान लिखा था, तो तिरुज्ञान यहाँ पे जो थे वो इनमें से एक थे, नैनार संत थे। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हम ऑप्शन बी को टिक करते हैं। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि मौर्य काल में सीता से तात्पर्य था। मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य था? तो राजकीय भूमि से जो प्राप्त आय होती थी उसको कहा जाता था सीता। फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दारुल इस दारुल सफ़ा जो था वो क्या था? दारुल सफ़ा क्या था? एफ एस टी ने इसको स्थापित किया था। तो एक प्रकार का ये खैराती अस्पताल था। ऑप्शन बी को टिक करेंगे, खैराती अस्पताल। अकबर की इच्छा अनुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? अकबर की इच्छा अनुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद करा किया था? और वो थे बदायूनी। ऑप्शन बी को टिक करेंगे, बदायूनी। ठीक है, नेक्स्ट वन देखिए कि निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी थी? अरुणा आसफ अली का संबंध हम कह सकते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन के साथ था। ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित करने का जो प्रावधान है वो संविधान के किस आर्टिकल में दी गई है? तो बताइए कि एससी और एसटी के संबंधित जो भी इनका आयोग है, राष्ट्रीय आयोग, तो इसके संबंध में बात की गई है अनुसूचित जाति के लिए यानी एससी के लिए शेड्यूल कास्ट के लिए 338 और शेड्यूल ट्राइब जो है इनके लिए 338 का फर्स्ट, यानी राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता की बात उनचालीस के ए बिल्कुल सही। ग्राम पंचायतों का संगठन चालीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समान नागरिक संहिता चौवालीस बिल्कुल सही है। न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण, ये जो बात कही है वो फिफ्टी में बात कही गई है। ठीक है, तो यहाँ पे गलत हो जाता है, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए कि जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायत राज्य की सिफारिश की उसके सभापति कौन थे?
तो उसके सभापति थे बलवंत राय मेहता, डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा राष्ट्रपति द्वारा किसी सत्र को स्थगित करने की शक्ति से संबंधित है? तो किसी सत्र को स्थगित करने की शक्ति जो है वो आर्टिकल 85, ठीक है, 85 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है, C will be correct answer. Whitley commission का संबंध किससे था बताइए? विटले कमीशन जो था इसका संबंध किससे था? तो ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन के समय में डा कह सकते हैं कि जी एच डब्ल्यू जो थे, यानी जी एच डब्ल्यू का मतलब जी एच विटले, इनकी अध्यक्षता में विटले कमीशन की गठन किया गया था। और इसका उद्देश्य ये था जो कि श्रम से हम कह सकते हैं, क्योंकि श्रमिकों को, जो भी श्रमिकों की मौजूदा परिस्थिति थी उन पर इनकी सिफारिश प्रस्तुत करना था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है? कुनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है? तो करेक्ट आंसर होगा मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। मूसी और भीमा जो वो किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? मूसी और भीमा जो वो किन नदियों की सहायक नदियाँ हैं? तो ये कृष्णा की सहायक नदी है, इसलिए ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की आदर्श द्रव की श्यानता कितनी होती है या फिर क्या होती है? आदर्श द्रव की जो श्यानता होती है, जिसको हम लोग इंग्लिश में विस्कोसिटी कहते हैं, तो क्या होता है? तो शून्य होता है, ठीक है। आदर्श द्रव की जो भी श्यानता होगी वो शून्य होती है। श्यानता मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है। एक्चुअली लिक्विड जो होते हैं उनके परतों के मध्य जो घर्षण लगता है उन्हीं को कहा जाता है श्यानता, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन या फिर भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? उग्रसेन, तो उग्रसेन जो कहा गया वो महापद्मनंद को कहा गया, ठीक है, महापद्मनंद। और मैं आपको बता चुका हूँ कि महापद्मनंद को दो और भी उपाधियाँ दी गई थी, जैसे इकराट की उपाधि और साथ ही साथ सर्वछत्रांतक की उपाधि भी इन्होंने धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास से कौन संबंधित है? जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास से कौन संबंधित है? तो यहाँ पे हम अगर देखें तो सही आंसर हमारा क्या होगा? तो देखिए ये भी संबंधित है, यानी कि मुदालियार नायर भी संबंधित है, त्यागराज चेट्टी भी संबंधित है, लेकिन ज्योतिबा फुले इनके साथ संबंधित नहीं है। एक दो तीन यहाँ पे करेक्ट होगा, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से किन निकायों के मुखिया होते हैं? वस्तुतः मुखिया होते हैं तो जो प्रधानमंत्री होते हैं वो नीति आयोग के भी अध्यक्ष होते हैं, राष्ट्रीय एकता परिषद के भी और भारतीय वन्यजीव बोर्ड के भी, यानी यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन डी, तीनों के तीनों सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रबी फसल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो तीन पॉइंट्स दिए गए रबी फसल के संबंध में और अच्छे से पढ़ करके आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। तो बताइए।
देखिए फ्रेंड्स, रबी फसल के संबंध में अगर बात करें पहला पॉइंट कि इनकी जो बुआई की जाती है वो अक्टूबर नवंबर में की जाती है, जो कि बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और इस फसल की जो कटाई है वो मार्च अप्रैल में की जाती है, ये भी सही है। और थर्ड पॉइंट कह रहा है कि इसके अंतर्गत फसल में सरसों, चना, जौ, गेहूँ, आलू, मटर, ये सभी के सभी इसी फसल के अंतर्गत आते हैं, रबी फसल के अंतर्गत। तो तीनों के तीनों पॉइंट सही होने की वजह से ऑप्शन डी को टिक करेंगे। इसको अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि यहाँ पे जो भी ये फसल दिए गए वो अक्सर एग्जाम्स में डेफिनेटली पूछे जाते हैं। क्लियर? तो इसको आप अच्छे से याद रखिएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे 50 क्वेश्चंस को कवर किया। आई होप कि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है। क्यूज का क्वेश्चन आपके लिए ये है, गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर के किसने संबोधित किया था? इसका राइट आंसर नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो हम मिलते हैं इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.